Kashmir की तमाम बड़ी खबरों के साथ jammu में आज शाम को भाजपा की कोर कमेटी की बैठक होने जा रही है। बैठक में भाजपा के प्रदेश प्रभारी तरुण चुग सहित कई अन्य वरिष्ठ नेता भी शामिल होकर विधानसभा चुनावों के लिए रणनीति बनाएंगे। भाजपा के jammu कार्यालय में आज सुबह से ही गहमा गहमी देखी जा रही है और तरुण चुग सहित अन्य नेता वहां पहुंच चुके हैं।
पंचायत में दो से तीन करोड़ रुपया हर वर्ष जो है वो खर्च हुआ हर पाक रिफ्यूजियों को मैं और पार्टी दिल की गहराइयों से उनको बधाई देती है, शुभकामनाएं देती है। तीन दिन पहले माननीय उपराज्यपाल मनोज सिन्हा जी ने एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल देकर उनको मालकाना, उनकी ज़मीनों का उनको मालकाना हक दिए हैं। पचहत्तर वर्षों से वो जिस स्टेट लैंड के ऊपर बैठे हुए थे, नेशनल कॉन्फ्रेंस, कांग्रेस और पी डी पी ने उनके जो राइट्स थे, प्रोप्राइटरी राइट्स थे, कभी नहीं दिए, उनके हकों को खाया। परंतु माननीय उपराज्यपाल मनोज सिन्हा जी ने तीन दिन पहले एक ऐतिहासिक और बड़ा फैसला सुनाते हुए बेस्ट पाक रिफ्यूजीज को उनको उनके प्रोप्राइटरी राइट्स दिए। मैं माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी का भी धन्यवाद हम करना चाहेंगे, उसके साथ साथ माननीय गृह मंत्री अमित शाह जी का भी धन्यवाद करना चाहेंगे कि उनकी देख रेख के अंदर jammu Kashmir के अंदर रहने वाले उस हर उस वर्ग और समाज के लोगों के साथ न्याय मिला, उनको जस्टिस मिला, उनके साथ इंसाफ हुआ। धन्यवाद देना चाहूँगा पूरी jammu Kashmir की जनता की तरफ से, पार्टी की तरफ से माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी और माननीय गृह मंत्री।
उधमपुर के घोड़ी ब्लॉक में सत्यालता गांव में शादी समारोह में दावत खाने के बाद बीमार हुए छियासी लोग जी एम सी उधमपुर में भर्ती है, जिनमें पैंतीस बच्चे शामिल हैं। दो लोग jammu के जी एम सी jammu में रेफर किए गए हैं, जबकि दो की शुक्रवार को मौत हो गई है। जी एम सी उधमपुर में भर्ती मरीजों की हालत स्थिर बनी हुई है। मृतकों के पोस्टमार्टम व मरीजों के किए गए टेस्ट की रिपोर्ट आने के बाद ही इस पूरे मामले के कारणों का पता लग पाएगा।
तो प्रेजेंटली एट प्रेजेंट अगर हम कहें तो इस टाइम पे छियासी पेशेंट्स एडमिटेड हैं, जिनमें से पैंतीस जो हैं वो बच्चे हैं और इक्यावन एडल्ट्स हैं। उसके साथ ही हमने दो पेशेंट रेफर किए हुए हैं और जैसे मैंने पहले बता दिया आपको कि दो पेशेंट उसमें से ब्रॉड डेड थे। इस टाइम पे जितने भी बच्चे हैं वो और एडल्ट्स भी जो हैं वो सारे के सारे पेशेंट स्टेबल हैं, उनको पूरा ट्रीटमेंट दिया जा रहा है और अच्छी तरह रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। देखें, अभी तक पोस्टमार्टम कंडक्ट हुआ है, उसका अभी फोरेंसिक एनालिसिस होगा। इसके बीच में हमारे जो माइक्रोबायोलॉजी डिपार्टमेंट है उन्होंने स्टूल का सैंपल लिया हुआ है, स्टूल का कल्चर होगा और हम देखेंगे उसमें क्या चीज़ पाई जाती है, उसके बाद ही कुछ बताना मुनासिब होगा इसके बारे में।
सब गए थे, सब जितने बच्चे बच्चियां जितनी हैं, इनके माँ बाप जितने हैं, सब हमारे कम से कम सत्तर अस्सी सौ से करीब करीब इधर मरीज आ गया। सुबह गाड़ियों में कुछ कुछ एम्बुलेंस में कुछ, बारिश का मौसम भी, रोड भी अच्छा नहीं था, पत्थर पड़े थे, कैसे कैसे व्यवस्था हुआ करके हॉस्पिटल तक पहुंचे हैं। दो का मौत हो गई, एक लड़की खत्म हो गई बेचारे की, वो ग्यारह साल की थी, वो उसको ले गए थे सुबह, फिर वापस आई इधर, उसका एडमिशन किया, उसके बाद ये ये हालत हो रही है इनकी। हुआ तो खाने में हुआ कुछ, इसमें हो सकता है खाने में हुआ तो सभी ने खाना खाया, सभी यही हालत हो रही, जो भी बुजुर्ग हैं, नौजवान हैं, बच्चे हैं, जितने भी हैं, तो सभी जितने खाना खाया है उसी में हो सकता हो। तो ऐसे तो कुछ है नहीं, कुछ जादू किसने का जादू कर दिया तो सभी बंदे बीमार हो गए, ऐसे कुछ तो होता नहीं है।
केंद्र की एन डी ए सरकार व jammu Kashmir प्रशासन के खिलाफ विपक्ष ने एक बार फिर मोर्चा खोल दिया है। विपक्षी दलों के नेताओं ने एक मंच पर आकर सरकार के खिलाफ हुंकार भरते हुए jammu में आज जोरदार प्रदर्शन किया। कांग्रेस, पी डी पी, नेशनल कॉन्फ्रेंस और शिवसेना उद्धव ठाकरे सहित कई अन्य दलों ने jammu Kashmir को राज्य का दर्जा वापस लौटाने और उपराज्यपाल के अधिकार क्षेत्र बढ़ाने वाले संशोधनों को वापस लेने सहित कई अन्य मांगों को लेकर जोरदार प्रदर्शन किया है।
jammu Kashmir को जेल में तब्दील करके हमारे हक हकूक हमसे छीने गए, हमारा स्पेशल स्टेटस छीना गया, रियासत को दो हिस्सों में बांटा गया और सबसे बड़ी बात हमें यू टी में तब्दील कर दिया गया। आज उसके खिलाफ है, पाँच साल हो गए हैं, जो बातें हमारे साथ इन्होंने की jammu के लोगों के साथ, आज तो एक भी पूरी नहीं हुई। हकूक हमारे छीन लिए गए, स्टेट हमसे चली गई, उल्टा मिलिटेंसी jammu में आ चुकी है। और आज आप देखिए कि तकरीबन हर एक पॉलिटिकल पार्टी है, एक बी जे पी को छोड़ के, क्योंकि बी जे पी ने तो ये सारा कुछ किया है। तो आज का जो तो प्रदर्शन है, आज ये सरकार को समझना चाहिए कि आज jammu के लोग सड़कों पर हैं। जो आपने पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को कहा, आज लोगों ने एक नारा दिया, काले दिन का काला कानून नामंजूर नामंजूर। आज jammu के लोग पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस के फैसले के खिलाफ हैं। आप देखिए कि लोग आज इस फैसले के खिलाफ हैं। और सबसे बड़ी बात, जो एल जी साहब को पावरें दी जा रही हैं और स्टेट की असेंबली को पावर नहीं और एल जी साहब को पावर है, तो मैं ये समझता हूँ कि यह jammu Kashmir में डेमोक्रेसी का कत्ल है। उसी के लिए आज सब लोग इकट्ठे हैं और सरकार से डिमांड है कि अपने फैसले पर पुनर्विचार करें।
आज आज की मुख्य डिमांड ये है सबसे पहले कि हमारा जो स्टेटहुड आपने लिया है, छीना है, वो हमें फौरी तौर पे वापस किया जाए और उसके बाद इलेक्शन करवाया जाए। दूसरी बात, जो आपने गवर्नर एल जी साहब को आप जो जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन निकाला है और उस नोटिफिकेशन में जो आपने पावर उनको दी है वो गैर कानूनी है, वो गैर आईनी है, वो डेमोक्रेसी के मुताबिक नहीं है। डेमोक्रेसी का मैं समझता हूँ हनन है, jammu Kashmir के लोगों का हनन है। वो फौरी तौर पे उसको वापस किया जाए और हमारी जो डिमांड है वो स्टेटहुड है, स्टेटहुड को फौरी तौर पे वापस लागू किया जाए और जो बाकी हक हकूक हमारे jammu Kashmir के लोगों को इन्होंने छीने हैं वो फौरी तौर पे वापस किया जाए। आज का ये जो हमारा प्रोटेस्ट है, हम यही बात कहना चाहते हैं।
कि सारे अधिकार लेफ्टिनेंट गवर्नर को दिए दिए गए। इस तरह के काले कानून चुनाव से पहले ये कानून निकालना, इसका मकसद लोगों का अधिकार छीनना है। कल जो एम एल ए, मंत्री और चीफ मिनिस्टर चुना जाएगा वो लोगों के काम करने में सक्षम कैसे होगा? ये हर दिन प्रहार करते हैं jammu Kashmir की आवाम पे। हमारा स्टेटस, हमारी डिग्निटी, हमारी पहचान, डोगरा रियासत की पहचान, हमारे तमाम अधिकार छीन लिए गए। इसलिए हम ज़मीन और नौकरी के अधिकार और सोच के अधिकार बचाना चाहते हैं, रियासत का दर्जा बहाल करना चाहते हैं, जनता को जनता के अधिकार देने के लिए संघर्ष कर रहे हैं और हम यूनाइटेडली संघर्ष करेंगे। बीजेपी की ये तानाशाही की सरकार और जो ऑर्डर है इसके खिलाफ हम सब हैं। शिवसेना ने पहल की, ये तमाम पार्टी, हम Congress, National Council, P D P, C P M, C P I और बाकी I D P, Shiv Sena तो पहले ही बोला मैंने, और तमाम लोगों ने, लेकिन सब पार्टियों का।
भाजपा के jammu Kashmir प्रभारी तरुण चुग ने आज jammu में विपक्षी दलों द्वारा एक मंच के नीचे किए गए प्रदर्शन पर तंज कसा है। चुग ने कहा है कि जिन दलों ने jammu Kashmir की जनता को संविधान से वंचित रखा, वो दल आज संविधान और स्टेटहुड का राग अलाप रहे हैं। ये दल अपनी गिरी हुई साख को बचाने के लिए लोगों में भ्रम पैदा कर रहे हैं। वहीं चुग ने यह भी कहा कि लोकसभा चुनावों में मुंह की खाने वाले दलों का कोई भी मंसूबा jammu Kashmir की जनता कामयाब नहीं होने देगी।
लागू कर रहे हैं और jammu Kashmir के अंदर सभी को पांच लाख रुपए तक का मेडिकल, सत्तर साल तक, सात दशक तक jammu Kashmir को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के संविधान से वंचित करके रखा था, वो लोग आज संविधान की और स्टेटहुड की बात कर रहे हैं। जो लोग लगातार बायकॉट की राजनीति से सत्ता में आए थे, आज भारी पोलिंग से घबराकर हताशा निराशा में भ्रम पैदा करने का काम कर रहे हैं, क्योंकि खुद देश के प्रधानमंत्री ने कहा है कि स्टेटहुड मिलेगा, दिया जाएगा, चुनाव के बाद स्टेटहुड मिलेगा। जब प्रधानमंत्री ने कह दिया तो ये प्रदर्शन केवल व केवल अपनी गिरती हुई साख, जनता की द्वारा नकारे जाने की, उपजी हुई जनता के अंदर जो जनता के मन में उनके प्रति जो घृणा उपजी है, उसके कारण ये ढकोसला किया जा रहा है। जबकि सच ये है, पहले ये प्रदर्शन कर रहे थे चुनाव नहीं होगा, चुनाव नहीं होगा, अब चुनाव हो रहा है तो उससे ध्यान बटाने के लिए स्टेटहुड का कार्ड खेला जा रहा है। जो लोग ताजे ताजे हार कर आए हैं, जिनको jammu Kashmir की जनता ने गांधी नेहरू परिवार के किसी प्रतिनिधि का खाता नहीं खुलने दिया, दो हज़ार चौबीस के चुनाव ने क्लियर किया है कि तीन परिवार अब jammu Kashmir में नहीं चलेंगे। अब्दुल्ला परिवार के युवराज पूर्व मुख्यमंत्री को चुनाव हराया jammu Kashmir की जनता ने। मुफ्ती परिवार की युवरानी और पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा जी को चुनाव हराया jammu Kashmir की जनता ने। और गांधी नेहरू परिवार के तो पार्टी का खाता भी नहीं खुलने दिया। इसलिए jammu Kashmir की जनता का संदेश स्पष्ट है कि अब तीन परिवारों की दादागिरी, भ्रष्टाचार, वंशवाद नहीं चलेगा। लड़ाने की कोशिश, भ्रम पैदा करने की कोशिश नहीं चलेगी। jammu Kashmir अब ना चाइना का गाना गाएगा, ना पाकिस्तान के तराने पे जाएगा। ये नेता जो चाइना और पाकिस्तान की बात करते हैं, जनता अब इनके झांसे में।
देश में हाल ही में लागू हुए तीन आपराधिक कानूनों के प्रचार प्रसार के लिए सुरनकोट में आज एक सेमिनार का आयोजन किया गया। गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में आयोजित इस सेमिनार में कुलगाम के डिस्ट्रिक्ट सेशन जज कुलगाम के परवेज इकबाल मुख्य अतिथि थे। वहीं सेमिनार में मौजूद सुरनकोट के सब जज वजाहत हुसैन काजमी ने इन तीनों कानूनों के पहलुओं के विस्तार से जानकारी देकर सेमिनार में मौजूद स्टूडेंट्स का और ज्ञान बढ़ाया।
इंक्लूडेड कि सोशल मीडिया जो है वो अब आज की दौर में बहुत एडवांस हो गया है। हम इंटरनेट यूज करते हैं, फेसबुक है, ट्विटर है, बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं सोशल मीडिया पे। तो उन सब चीजों को in the definition of evidence, primary evidence जो है वो इंक्लूड कर लिया गया है। ये एक बेसिक जो है मैंने स्केच बताया। अब जब बी एन एस एस की हम सॉरी बी एन एस की जब हम बात करेंगे, जिसको हम प्रीवियसली इंडियन पेनल कोड बोलते थे, अब भारतीय न्याय संहिता जो बोलते हैं, इसकी अगर मैं बात करूं तो इसको अब थोड़ा सा कंपैक्ट किया गया है, इसकी सेक्शंस को इंडियन पेनल कोड से रिड्यूस किया गया है, आ, इसको थोड़ा सा स्ट्रीमलाइन किया गया है। डेफिनेशन क्लासेस जो थी वो इंडियन पेनल कोड में स्कैटर्ड थी, इसमें अब कंपैक्ट करके एक स्पेसिफिक क्लास टू जो है उसमें सेक्शन टू में उस सभी की सारी की सारी डेफिनेशंस को इनकॉर्पोरेट किया गया है और that too in alphabetical orders. उसके बाद मॉडर्न लैंग्वेज यूज की गई है बी एन एस में।
डोडा में नेत्रहीनों के लिए क्रिकेट टूर्नामेंट का आयोजन किया जा रहा है, जिसका आज उद्घाटन हुआ। डोडा के डी सी हरविंद्र सिंह ने इस दो दिवसीय क्रिकेट टूर्नामेंट का उद्घाटन किया, जिसका आयोजन नशा मुक्त भारत अभियान के तहत किया गया। टूर्नामेंट के पहले दिन आज खिलाड़ियों ने मैदान पर जमकर चौके छक्के भी लगाए।
आपसे कभी घर में फिर मैंने आप ही की बॉल से खेलना है।
तो ये टूर्नामेंट एक्चुअली हमारा दो दिन का है, आज और कल के टूर्नामेंट है। और यहाँ पर हमें जो सपोर्ट मिला है ये मतलब डी सी डोडा और बाकी भी जो आसपास मतलब लोग हैं उनका भी मैं thank you करना चाहूँगा। तो उनका काफ़ी सपोर्ट मिला और उन्होंने हमें मतलब ट्रांसपोर्ट का और बाकी खाने पीने का, रहने का उन्होंने दिया। हमारी यही कोशिश थी कि जो हमारे न्यू प्लेयर हैं तो वो यहाँ पर उनको मौका दिया जाए। तो दस से पंद्रह प्लेयर जो है अभी न्यू प्लेयर हमारे यहाँ इस टूर्नामेंट में खेल रहे हैं, तो उनको साथ साथ में सिखाया भी जा रहा है कि मतलब वो फर्स्ट टाइम आ रहे हैं ब्लाइंड क्रिकेट खेलने के लिए, तो उनको बताया हमने कि इस मतलब क्रिकेट के बारे में।
हमारे काफ़ी लड़के इसमें नेशनल है, दो लड़के इंटरनेशनल भी हैं। जो रूल एंड रेगुलेशन है बाकी हमारे सारे सेम रहते हैं। उसमें खाली हमारा एक रूल है कि जो बी वन और बी टू, बी थ्री तीन कैटेगरी हमारे प्लेयर में डिवाइड होते हैं। चार बी वन में, चार बी टू में और तीन बी थ्री में। B one totally blind, B two थोड़ा सा इनको दिखता है, बी थ्री जो थोड़ी पार्शली ब्लाइंड है। फिर बी वन जब खेलते हैं उनका जो स्कोरिंग होता है ये डबल रहता है। ये रूल थोड़ा सा अलग है, बाकी सारे रूल्स जो एक आम क्रिकेट क्रिकेट में है वो सारे हमारे सेम रहते हैं।
Jammu chamber of commerce and industry ने नई बस्ती के दुकानदारों को कहीं और शिफ्ट करने के फैसले की सराहना की है। एक्सप्रेसवे के निर्माण के अधीन आने वाली दुकानों को गिराकर प्रभावित होने वाले दुकानदारों को jammu में किसी दूसरी जगह दुकानें देने के फैसले के लिए चैम्बर ने उपराज्यपाल प्रशासन का आभार जताया है। चैम्बर के प्रधान अरुण गुप्ता ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बताया कि प्रशासन के इस फैसले से प्रभावित दुकानदारों को बेहद राहत मिली है, जिसके लिए चैम्बर उपराज्यपाल का आभारी है।
तो मैं समझता हूं कि एक बहुत बड़ा काम जो है एल जी साहब ने किया है। थर्टी नाइन शॉप्स जो हैं उनके लिए उन्होंने एक आ, उनको अलो किया है कि उनके लिए नई जगह पर उनको। देखिए, मैं एल जी साहब का एक बार और शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि जिस तरह से फ्लाईओवर बनने के बाद थर्टी नाइन दुकान जो हैं यहाँ नई बस्ती के अंदर जिस तरह से आ रही थी, और क्योंकि रिहेबिलिटेशन पॉलिसी नहीं है, ऐसे हालात बनते हैं जब समय को देखते हुए हमें रिहेबिलिटेशन पॉलिसी जो है, जो पॉलिसी तो नहीं बनाते लेकिन उनको लो, लोगों को रिहेबिलिटेट करना पड़ता है। तो मैं समझता हूं कि एक बहुत बड़ा काम जो है एल जी साहब ने किया है। थर्टी नाइन शॉप्स जो हैं उनके लिए उन्होंने एक आ, उनको अलो किया है कि उनके लिए नई जगह पर उनको बसाया जाएगा। एक बहुत बड़ा मैं समझता हूं कि एक रिलीफ है, और jammu के लोग जो हैं इस सारी चीज़ों को लेकर के एल जी साहब से बहुत शुक्रिया।
jammu व इसके आसपास के इलाकों में बिजली की अघोषित कटौती से लोग परेशान हैं और तो और उन इलाकों में भी बिजली अक्सर गुल रहती है जहां स्मार्ट मीटर लग चुके हैं। वार्ड नंबर बत्तीस संतरा मोड़ के लोगों ने सड़कों पर उतरकर बिजली की अघोषित कटौती के खिलाफ प्रदर्शन किया है। वहीं कासिम नगर के निवासी भी बिजली विभाग से खुश नहीं नजर आ रहे।
बच्चे छोटे छोटे देखिए आप, कैमरा लगाइए, छोटे छोटे बच्चे, कोई बीमार है, कोई बुजुर्ग बीमार है, कोई हार्ट का पेशेंट है, खंबे इनके, मीटर इनके, बिल इनके। भाई साहब अंधेर नगरी मचाई हुई है आप लोगों ने। क्या आप किसी दुकान पर कोई चीज भी लेने के लिए जाते हो तो उसको चेकअप किया जाता है। मीटर इन्होंने खंभों पे इतनी इतनी ऊंचे लगा दिए हैं। मेरा पिछले महीने छब्बीस सौ का बिल आया था, उससे पिछले महीने उन्नीस सौ पचास का आया था, इस महीने मेरा इकतीस सौ पचास रुपये आया। भाई वही फ्रिज, वही एसी, वही पंखा, वही वॉशिंग मशीन, ऐसी कौन सी मोटर आ गई बीच में क्या इतना बिल बढ़ गया? गरीब आदमी कहां से करेगा? जो दिहाड़ी लगाता है, तीन सौ रुपया कमाता है, वो पांच पांच हजार रुपया बिल कहां से देगा? और बिल तो देते हैं लोग। हमारे इस एरिया में ऐसा कोई घर नहीं होगा जिसका बिल पेंडिंग होगा, तो फिर भी हम हरासमेंट हो रहे हैं। इतनी लाइट का कट सुबह एक एक बजे से लेकर रात को आती है, पांच मिनट आती है। जब भी कोई पंखा लगाते हैं उसी बात तुरंत बाद फिर हम पावर हाउस में जाते हैं, कहते हैं आपका लोड बहुत है। भाई आप हम अगर लोड उठा डाल रहे हैं तो आपका काम है, हम पैसे दे रहे हैं भाई, हमें दो ना।
ये है कि हमारे यहाँ पे बिजली की बिल्कुल ही ज़्यादा ऐसे मतलब कि इतनी कट कट शॉर्ट हो रही है कि जिसकी वजह से ना मतलब कि सारे बच्चे क्या पढ़ेगा, सब सभी दुखी हैं, उससे सभी परेशान हैं। मतलब कि आप ये सोच सकते हैं कि अभी थोड़े दिनों में हम लोग देश की आज़ादी मनाने वाले हैं और आज़ादी को हम बोलते हैं कि हम अस्सी साल, अभी आप देख लो कि दो साल में अस्सी साल हो जाएंगे हमारे देश को आज़ाद हुए, बट अभी भी बेसिक मांगे पूरी नहीं हो रही कि जैसे बिजली और ये पानी और सड़क, ये बेसिक चीज़ तो पूरी नहीं हो रही। मतलब कि हम इससे ऊपर कब बढ़ेंगे? हम लोग बोलते हैं कि हाँ भाई हमारा देश बढ़ रहा है, इकोनॉमी बढ़ रही है, हम लोग जी डी पी में आगे जा रहे हैं, उसका फ़ायदा क्या है? अगर बिजली और बेसिक नेसेसिटी नहीं है, बच्चों को अगर नौकरी नहीं है तो उसका फ़ायदा क्या हो सकता है? अगर यहाँ पे आप ये चीज़ देखो कि इतने इतने लंबे कट्स हो रहे हैं, इतने लंबे, बावजूद इसके कि jammu में नो हाइड्रो इलेक्ट्रिक वो है, डैम्स है, इसके बावजूद अगर हमें कट का सामना करना पड़ रहा है तो इसका फ़ायदा क्या है? जो भी प्रदर्शन तो हम अपनी साइड से करेंगे, बट एंड में क्या होता है कि मरा हमेशा ही गरीब आदमी जाता है। जो पॉलिटिशियन आदमी होगा, जो बड़े से बड़े लोग हैं, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप कल की न्यूज़ देख लीजिए हिमाचल में, आप केरला की न्यूज़ देख लीजिए, बाढ़ आई, इतना कुछ हुआ, लोग मरे, क्या उसमें आपने देखा कि कोई अमीर व्यक्ति था जो मरा, कोई पॉलिटिशियन था, कोई नहीं मरा। सिर्फ यहाँ पे क्या होता है कि गरीब होता है जो सबका सारा शिकार होता है।
मैं बताना चाहती हूँ कि आज के टाइम पे हर एक जगह स्मार्ट मीटर लग रहे हैं। जैसे हमें शॉर्ट नोटिस पे हर एक चीज़ मिलती है। पहली बात तो हमें कोई लंबा पीरियड नहीं दिया जाता है, हमें बिल्कुल शॉर्ट पीरियड दिया जाता है। पहले मीटर लगाने थे सिंपल वाले, आ, सुबह आए हमारी लाइट काटी, बोला सिंपल मीटर लगाइए। किसी के पास पेमेंट होती, किसी के पास नहीं होती एट ए टाइम, बट फिर भी किसी तरह से अरेंज करना, क्योंकि छोटे बच्चों के साथ घर में मीटर चाहिए, लाइट चाहिए। हमने छोटी एकदम से अरेंज किया, फिर कुछ दिनों बाद आगे नहीं जी स्मार्ट मीटर लगने हैं। एक एक करके हर एक चीज़ बदलते हैं, बट कहाँ स्मार्ट हो रहा है आज के टाइम पे, क्योंकि स्मार्ट कर रहे हैं तो फिर एकदम से ये देखो हमारे घर की हालत देख सकते हो आप लोग, ये हमारे घर के बिल्कुल साथ खंबा लगा हुआ है और यहाँ पर एक बारी एक बारी तो एक साथ मतलब कि यहाँ पे बिल्कुल इतनी शॉर्ट सर्किट हुआ था और मेरे को करंट के मेरे को खुद को करंट लगा था और मैं छत पे गिर गई थी।
जी। जी।
वो तो कोई नेबर का बच्चा आया, उसने बताया कि दीदी ऊपर छत पे गिरी हुई, नहीं तो मेरी तो फैमिली को पता भी नहीं था कि मैं छत पे गिरी हुई हूँ। तो इसलिए मैं सबको कहना चाहती हूँ कि अगर आप स्मार्ट बना रहे हो, हम कहाँ पर जाके रहे, आप स्मार्ट काम भी कीजिए।
जी।
अगर आप अपने कामों से रिप्रेजेंट कर सकते हैं तो फिर आप स्मार्ट स्मार्ट बोलिए, वरना कोई स्मार्ट होने का टाइम ही नहीं है।
जी।
आजकल स्मार्ट होने के लिए हर एक चीज़ स्मार्ट होनी चाहिए। ये नहीं है कि स्मार्ट मीटर लगा दिया तो स्मार्ट होगी city, this is not the meaning. अगर आपको स्मार्ट मीटर लगाने हैं तो स्मार्ट मीटर के ऊपर काम कीजिए। ये खंभे की हालत देखिए, हम कितनी देर किसी के घर में रह सकते हैं। हम अपने घर में शॉर्ट सर्किट हो रहा है, हमारी अपनी लाइट्स पे इतना इफेक्ट हो रहा है, हम किसी और के घर जाके रहते हैं।
जी।
बीच में जब मेरे ऊपर मेरे को शॉर्ट सर्किट हुआ था तो बीच में उसकी वजह से हम किसी और के घर पर रहते हैं। हम कितनी देर किसी और किसी के घर पर रह सकते हैं। अगर आप स्मार्ट मीटर लगा रहे हो तो प्लीज़ स्मार्ट काम कीजिए। मेरे।
ਹੋਏ ਦਾ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਅਸੀਂ ਠੀਕ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਠੀਕ ਕਰਨ।
जी। जी, ते स्मार्ट मीटर पर?
ਸਮਾਰਟ ਮੀਟਰ ਲਾਤੇ ਨਾ, ਉਹ ਆਪਣਾ ਕਰੇਗਾ ਦੇ ਕੰਮ, ਬਿੱਲ ਬਿੱਲ ਆ ਜਾਣੇ ਨਾ। ਹਾਂ, ਪੰਜ ਪੰਜ ਹਜ਼ਾਰ ਆ ਜਾਣਾ ਬਸ। ਮੋਦੀ ਸਹੀ ਹੈ ਸਭ ਤੋਂ, ਬਿੱਲ ਘੱਟ ਆਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। ਆਹੋ, ਕੋਈ ਐਨੇ ਵੱਡੇ ਤਗੜੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਥੋੜੇ ਨਾ ਇੱਥੇ, ਐਵੇਂ ਗਰੀਬੀ ਦਾਅਵੇ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ, ਕਿੱਥੋਂ ਦੇਣਗੇ ਬਿੱਲ ਵਿਚਾਰੇ?
हाँ, हाँ जी। जी। जी।
ਰੋਟੀ ਖਾਣਗੇ, ਬੱਚੇ ਪਾਲਣਗੇ, ਕੀ ਕਰਨਗੇ?
जी।
ਇਹ ਗੱਲ ਆ ਨਾ।
ठीक।
बिश्नाह रिंग रोड पर बस और ट्रक की जोरदार टक्कर हो जाने से बस में सवार चार लोग घायल हो गए हैं। घायलों को एक सौ आठ एम्बुलेंस सेवा के माध्यम से बिश्नाह के उपजिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया। घायलों की पहचान पंकज कुमार, परवीन लाल, अक्षत कुमार और युद्धवीर सिंह के रूप में की गई है और ये सभी हरियाणा के रहने वाले हैं। बिश्नाह अस्पताल से प्राथमिक उपचार के बाद इन सभी को jammu के जी एम सी अस्पताल रेफर कर दिया गया। वहीं पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मामला दर्ज कर लिया है और आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है।
एकदम वो फुटपाथ के साथ चल रहा था वो ट्रक, हमारी इधर कनेक्टर साइड बस चल रही थी जी। उसने एकदम कट लगा दिया, उसने ना उसके पास कोई कनेक्टर था ना कुछ नहीं, ना कोई इंडिकेटर दिया, और एकदम अपने हमारी साइड मोड़ दिया उसने। मोड़ते हमने ब्रेक लगाते लगाते कम से कम एक एक किला तक गाड़ी घिसटती गई है, जाके चेक कर लो जी। और एकदम कट मारते ही ब्रेक लगते लगते उस गाड़ी के अंदर लग गई जी गाड़ी। उसमें ड्राइवर के पैर कम से कम एक घंटे बाद पैर निकाला उसको बड़ी मुश्किल से, और उसका पैर भी टूट गया। हम दिल्ली से कटरा जा रहे थे जी, पानीपत डिपो की गाड़ी हरियाणा रोडवेज जी। ड्राइवर का नाम पंकज है जी, कनेक्टर परवीन है जी।
गाड़ी में एक लेडीज थी जी और उसका एक बेटा था और तीन टोटल ये पांच सवारी थी और दो हम थे, सात बंदे थे।
उधमपुर में दुधार नाले में डूबे युवक का शव आज चार दिनों के बाद बरामद कर लिया गया है। एन डी आर एफ, S D R F और सेना द्वारा संयुक्त रूप से चलाए गए अभियान में आखिरकार सफलता मिली है और नाले से शव बरामद कर लिया गया है। मृतक की पहचान उन्नीस वर्षीय वंश के रूप में की गई है। वंश किन परिस्थितियों में नाले में डूबा था, पुलिस इसकी जांच कर रही है।
जिसमें ऑपरेशन में N D R F, S D R F और नाइन पैरा कमांडो ने भी भाग लिया और काफ़ी गोताखोरों ने भी काफ़ी मेहनत किया, मशक्कत किया। पूरे पार्ट काफ़ी चुनौती चुनौतियाँ ये रही कि बुधवार को शाम को डेड बॉडी घटना हुआ और बुधवार के रात में बारिश हो गई, जिसकी वजह से पानी बढ़ गया।
किस तरह की चुनौतियां?
पानी बढ़ने की वजह से ऑपरेशन में दिक्कतें पेश आई और क्योंकि वीरवार को काफ़ी ऑपरेशन दिक्कत आई। शुक्रवार को कल फ्राइडे था, कल ऑपरेशन करने में थोड़ा सा आसानी सहूलियत हुआ और आज शनिवार था तो सुबह आते ही दस साढ़े दस बजे बाद डेड बॉडी मिल गई।
कहाँ का ये रहने वाले थे बंश?
ए, बंस बंस राउंड मेल के रहने वाले थे बंस, उनके पिता का नाम दीपचंद। एक घटना स्थल से तकरीबन पाँच से छः किलोमीटर किलोमीटर की दूरी पर है जहाँ पर घटना डेड बॉडी मिली है। क्योंकि डेड बॉडी बारिश की वजह से हम जहाँ तक अनुमान बहकर आ गया होगा, क्योंकि वीरवार बुधवार रात में बारिश हुई थी जिस वजह से बहकर आ गया होगा।
आम आदमी पार्टी की jammu Kashmir इकाई ने बिजली की अघोषित कटौती पर प्रशासन और बिजली विभाग को आड़े हाथों लिया है। आम आदमी पार्टी ने आरोप लगाया है कि घटिया क्वालिटी के मीटरों व तारों का खामियाजा आम लोगों को भुगतना पड़ रहा है। बिजली न मिलने के बावजूद लोगों से बिजली का भारी भरकम किराया वसूला जाता है। पार्टी के नेता ओ पी खजूरिया ने इस मामले में और क्या कुछ कहा है, आइए सुनते हैं।
बिजली देंगे नहीं पर बिजली का बिल जरूर लेंगे। और ये मैं तो लिहाजा सभी जगह के ऊपर भी एक तो बिजली के बिल बिजली के बिल आ रहे हैं पर बिजली नहीं है। प्रॉब्लम यहाँ है कि ये जो सब स्टैंडर्ड मीटर लगाए गए हैं, ये जो सब स्टैंडर्ड केबल लगाई गई है और उसके बाद जो जंपर इनके उठ रहे हैं, इनके पास स्टाफ नहीं है, स्टाफ की डेफिशिएंसी है और लोगों के घरों में बिजली का बिल पहुंच रहे हैं। मतलब कि आप बिजली देंगे नहीं पर बिजली का बिल जरूर लेंगे। और ये मैं मेरा ये मानना है कि ये सिर्फ और सिर्फ बिजली के बढ़ते हुए बिल नहीं, ये लोगों के घरों के अंदर से बिजली की चोरी हो रही है। तो लिहाजा इस स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन से, jammu यूटी एडमिनिस्ट्रेशन से ये गुहार लगाते हैं कि इस गर्मी के माहौल, इस इतनी तेज़ गर्मी में कम से कम लोगों को बिजली दे के लोगों को राहत पहुँचाएँ। और दूसरा, ये जो अनशेड्यूल कट के साथ साथ जो बिजली के बिल, जो एक गरीब के घर में जो दस हज़ार रुपये तनख्वाह ले रहा है, ठीक है, उसके घर में पाँच हज़ार, सात हज़ार, दस हज़ार रुपया बिल भेज दिया गया। ये किस तरीके की चोरी बिजली की ये विभाग कर रहा है? लिहाजा ये इल्ज़ाम लगा रहे थे कि लोग बिजली चोरी कर रहे हैं, हमारा ये मानना, मेरा ये मानना है, लोग नहीं, बिजली विभाग लोगों के घरों से बिजली चोरी कर रहा है।
चलिए News Brief में इतना ही। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, जुड़े रहिए GulistanNews के साथ।